Hello friends, Kota cooking blog में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ Suji ki mathri, जो कि बहुत ही खस्ता बनती है और टेस्टी भी लगती है। और मैदा और आटे की मठरियाँ तो आपने बहुत बनाई होगी और खाई भी होगी, लेकिन एक बार आप इस तरह से Suji ki mathri बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली है एक किलो सूजी, इसे छान लिया है। अब मैं इसमें दो चम्मच अजवाइन डालूँगी क्रश करके और दो चम्मच कसूरी मेथी डाल दूँगी क्रश करके। अब मैं डालूँगी यहाँ पर डेढ़ चम्मच नमक। आप स्वाद के अनुसार नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे इसे। अब हमें सूजी में डालना है मोयन। तो यहाँ पर मैं ओलिव ऑयल का मोयन लगा रही हूँ। तेल को सूजी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए सूजी और तेल अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो मैं इसकी मुट्ठी बना के देखती हूँ। ये देखिए ये सूजी है, इसलिए इसकी मुट्ठी अच्छे से नहीं बन रही है। अब मैंने यहाँ पर गुनगुने पानी का यूज़ किया है। तो मैं सूजी का डो लगाने के लिए थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाती जाऊंगी और इसे गूँथती जाऊंगी। इसका डो हमें बहुत ही ध्यान से बनाना है। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी मैं मिलाती जा रही हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि आप मैदा से मठरी बनाते हो तो उसमें इतना झंझट नहीं होता, लेकिन इसे हमें बहुत ही ध्यान से बनाना है, वरना या तो मठरियाँ बहुत ही कड़क हो जाएगी और हमें मठरी खस्ता बना, बनानी है, कड़क नहीं बनानी। तो सबसे बड़ी बात यही होती है कि हमें इस डो को बहुत ही ध्यान से लगाना होता है। तो ये डो लगाने की पूरी प्रोसेस देखिएगा आप, वरना मठरियाँ आपकी अच्छी नहीं बनेगी। अब ये देखिए फिर से मैंने पानी डाल दिया है और फिर से मैंने इसे गूँथना शुरू कर दिया है। तो इसे अच्छे से मसल मसल के अच्छे से गूँथना है। ये देखिए अब मैं इसे थोड़ा सा पानी लगा के 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। अब 20 मिनट हो चुके हैं इसे रेस्ट किए हुए। तो फिर से मैंने इसे मसल मसल के अच्छे से गूँथना शुरू कर दिया है। अच्छे से डो को चिकना कर लेंगे। ये बिल्कुल मैदा जैसा ही दिख रहा है। ये देखिए ये देखिए, मैंने सूजी बनाने के लिए पहले इसकी एक रोटी बेल ली है। अब मैं आपको एक लोई बना के दिखाती हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट डो हो चुका है, बिल्कुल मैदा जैसा ही लग रहा है। लगेगा ही नहीं आपको कि मैंने ये डो सूजी का बनाया है। न तो मैंने इसमें आटा डाला है और ना ही मैदा डाली है। तो इस मठरी को आप बार बार बना सकते हो और बच्चों को खिला सकते हो, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यदि हम मैदा से मठरी बनाते हैं तो हम सोचते हैं कि मैदा बच्चों के लिए अच्छी नहीं होती, तो हम मठरी कम बनाते हैं। लेकिन इस मठरी को आप बच्चों को कभी भी बनाकर खिला सकते हैं। ये देखिए, सबसे पहले मैंने रिबन वाली साइज़ की मठरियाँ बनाना शुरू करा है और उसके बाद मैं डिज़ाइन वाली चक्री वाली मठरियाँ बनाऊँगी। ये देखिए, मठरियाँ मैंने एक कपड़े पे फैला के रख दी है। अब डिज़ाइन वाली मठरी बनाने के लिए मैंने फिर से एक लोई लेके और उसे बेलना शुरू कर दिया है। ये देखिए, हमारी रोटी मिल चुकी है, तो मैंने इस पे लगा दिया है तेल। अब मैं इस पे सबसे पहले डाल रही हूँ चाट मसाला और इसे अच्छे से फैला लूँगी हाथ से। उसके बाद डालूँगी मैं इसमें कसूरी मेथी और थोड़ा सा गरम मसाला छिड़कूँगी और लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें मैं डाल दूँगी। अब इसे धीरे धीरे से रोल करते हुए गोल कर लेंगे इसे। देखिए, मैंने इसे रोल कर लिया है। अब हमें एक चक्कू लेके चक्कू से पतले पतले इसके पीस काटने हैं। ये देखिए, ऐसे पतले पतले पीस काटेंगे, इससे हमारी मठरी की डिज़ाइन बहुत अच्छी बन जाएगी। एक तरह से ये लोइयाँ बन गई। इन लोइयों को फिर हम बेलेंगे और कुरकुरी भी बनेगी मठरियाँ। इस मठरी का टेस्ट अलग आता है दूसरी मठरियों से और डिज़ाइन भी सुंदर लगती है और खाने में तो टेस्टी लगती ही है और बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। अभी छोटी छोटी लोइयाँ बन गई तो मैं इसे एक एक करके बेलूँगी। ये देखिए, एक एक करके मैं सभी मठरियों को बेल लूँगी। ये देखिए, मैंने इनको एक थाली में जमा लिया है और और कपड़े पे रख दिया है। बहुत ही सुंदर लगती है मठरियाँ।
क्योंकि मैं इनको एक साथ ही बेल के रख लूँगी और उसके बाद मैं इनको तलूँगी। अब एक लोई बच गई थी, मुझे आलस आ रहे थे तो मैंने इसकी सिंपल सी mathri बना ली है, क्योंकि Suji ki mathri तो टेस्टी लगती ही है और आप कितनी भी खा सकते हैं। इसे पंद्रह बीस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब मन करे आपका डिब्बे में से निकाल के खा सकते हैं। तो अब सारी मठरियाँ बन चुकी है, तो अब हो गई इनके तलने की तैयारी। तो कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है और यहाँ पर मैं ओलिव ऑयल का यूज़ करती हूँ। आप इसे सरसों के तेल में भी बना सकते हो। एक एक करके मैंने कढ़ाई में सभी मठरियाँ डाल दी है। अब मैं इन्हें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से तल लूँगी। हमें गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना, मीडियम ही रखना है, वरना मठरियाँ अंदर से कच्ची रह जाएगी। देखिए मठरियाँ हमारी अच्छे से बन गई है, मतलब इनका ब्राउन कलर आ चुका है, तो मैंने निकाल ली है। अब मैं फिर से कढ़ाई में mathri डालूँगी। ये mathri मैंने होली पे बनाई थी तो सबको बहुत ही पसंद आए। आप कोई सा भी त्यौहार हो या बिना त्यौहार के भी आप इस इन मठरियों को बना के रख सकते हो और बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हो, शाम की चाय के साथ खा सकते हो और सवेरे भी आप इसे नाश्ते में खा सकते हैं, क्योंकि ये मठरियाँ सूजी की बनी है तो आप बिना झिझक इन मठरियों को खा सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ये सिंपल वाली मठरियाँ तलना शुरू कर दिया है, क्योंकि मठरियाँ मैंने एक किलो की बनाई है तो टाइम तो लगता ही है। और यदि किचन में दो जने मिलके काम करें तो हमारा काम भी हो जाता है और हमें टाइम का पता भी नहीं चलता। और ये देखिए बातों ही बातों में हमारी मठरियाँ भी बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए, तो आपको ये मेरी mathri की recipe कैसी लगी? ये देखिए मैं आपको एक mathri तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ही खस्ता mathri बनी है। और यदि आपको रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना।